कभी सोचा है कैसा होता अगर आप ट्रेन के डिब्बे में बैठे हो और गर्मा गर्म चाइनीज़ थाली आपके सामने आ जाए? वेल, अगर आपने अब सोच ही लिया है तो अब ऐसा पॉसिबल भी है, क्योंकि मैं जो आपको आज जगह दिखाने जा रहा हूँ वो restaurant एक एक्चुअल ट्रेन के डिब्बे के अंदर बना हुआ है। तो चलते हैं अंदर और देखते हैं और क्या क्या है इनके पास। अंदर से तो बिल्कुल ऐसी वाइब्स आती है मानो आप महाराजा एक्सप्रेस में बैठ के डाइनिंग करने वाले हो। बस इनका पता नहीं क्यों एक प्रोजेक्ट फाइल में मेन्यू डाल रखा था। बाकी इनके पानी ने मुझे सरप्राइज़ किया क्योंकि इधर में रेल नीर लिखा हुआ था जिसका प्राइस होता है मात्र पंद्रह रुपये। I was like अब आई ना प्रॉपर रेल वाली वाइब्स। फिर इनके मेन्यू से हमने मंगवाई चाइनीज़ थाली जिसमें हमें जो जो चाहिए था वो सबका सब मिल गया। इस थाली में fried rice, chilli paneer, Manchurian, noodles और सैलेड भी था। एंड मंचूरियन और नूडल्स का कॉम्बो मुझे काफ़ी सही लगा। चाइनीज़ थाली बढ़िया निकलने पे हमने ऑर्डर कर डाली महारानी थाली जिसमें दो तरह की सब्जियां थी। एक पोर्शन दाल मखनी का था, दो पीस पनीर टिक्का के थे, वेज बिरयानी और रायता था, साथ में दो लच्छा परांठे थे, सलाद और एक पीस गुलाब जामुन का भी मिला था। इन सबको गर्मा गर्म प्रिपेयर करके एक थाली में परोस दिया गया था। सबसे पहले शुरुआत करी मैंने लच्छा परांठे से जो काफ़ी बढ़िया सिका हुआ था। इसके साथ थोड़ा सा लिया मैंने मिक्स वेज और मज़ा आ गया। इनकी बिरयानी भी खाने में काफ़ी डिसेंट लगी और मिर्ची एकदम तेज़ तर्रार। अपनी महारानी थाली को एंड किया मैंने गुलाब जामुन के साथ जो कि खाने में काफ़ी सही था। इनके पास बेवरेजेस ऑप्शंस भी थे जिनमें मैंने इनकी कॉफ़ी ऑर्डर करी थी जिसके साथ आईआरसीटीसी के शुगर पाउचेस दिए गए थे। डिटेल्स देखो यार, डिटेल्स पे काफ़ी ध्यान दिया है उन्होंने। और इनकी कॉफ़ी वैसे तो और अच्छी हो सकती थी लेकिन रेलवे वाली कॉफ़ी से तो काफ़ी बेटर थी। इस रेल के डब्बे में आपको वॉशरूम फैसिलिटी भी मिल जाती है। बाकी अगर आपको यहाँ पे आना है तो इस restaurant का नाम है द कैपिटल डाइनर और नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के अजमेरी गेट साइड पे ये restaurant पड़ता है। बाकी जाते जाते इस वीडियो को एक रेल फैन को शेयर करना ना भूलें।